दोस्तों आज जो हम एनालिसिस करेंगे, आज का 23 सितंबर का एनालिसिस है, उसमें दोस्तों देखेंगे आज जो मार्केट का डेटा आया है, यहाँ पे एफआईआई का, डीआई का, उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और कैसा डेटा है। साथ में अभी जो sgx nifty कैसा चल रहा है, डाउ जोन्स, नैस्डैक सभी देखेंगे जिनका इफेक्ट आज आपको देखने को मिलेगा। और जो लोग ऑलरेडी सी और पी का पोजीशन बना के बैठे हैं उनको क्या करना चाहिए, ओपनिंग में ही निकल जाना चाहिए, होल्ड करके रखना चाहिए, वो पूरी डिटेल में देखेंगे। और आज के दिन कैसा कामकाज करना है वो भी देखेंगे। सबसे पहले दोस्तों एफआईआई और डीआई का डेटा देख सकते हैं। कल का यहाँ पे 22 सितंबर का डेटा जो है 2509 करोड़ का बहुत बड़ा सेलिंग करके गए हैं यहाँ पे एफआईआई, और दो करोड़ का बाइंग है, यानी कि टोटल नेट में 2300 करोड़ तक का यहाँ पे मार्केट में सेलिंग है, जो बहुत ही एक नेगेटिव साइन है, जो अगले दिनों काफ़ी बड़ी गिरावट यहाँ पर दिखा सकता है। और इसके साथ साथ यहाँ पे जो बेरी साइन आ रहे हैं, अभी डाउ जोन्स देख सकते हैं क्लोज है यहाँ पे कल के दिन का, और क्लोजिंग देकर गया है 0.35% नेगेटिव में क्लोजिंग है इसकी। और उसके साथ साथ नैस्डैक का इंडेक्स देखें तो यहाँ पे देख सकते हैं 1.17% का बहुत बड़ा यहाँ पे जो है डाउन साइड का क्लोजिंग है। तो ये ग्लोबल मार्केट भी नेगेटिव इफेक्ट दिखा रहा है। और साथ में दोस्तों यहाँ पे अभी sgx nifty भी आप देख रहे हैं एक बहुत बड़ी गिरावट पे है, यहाँ पर देख सकते हैं 0.42% की गिरावट है। तो साफ साफ नज़र आ रहा है गैप डाउन की संभावना है और साथ में गिरावट का एक ट्रेंड रहने वाला है आज के दिन मार्केट में। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं और डिटेल में देखते हैं आज के दिन क्या कर सकते हैं आप ऐसी सिचुएशन में। उससे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे प्रीमियम ग्रुप में निफ्टी और बैंक निफ्टी का डेली कॉल दिया जाता है, उसके हमारे यूजर्स के कल की कॉल के प्रॉफिट देख सकते हैं। ये कल की एक्सपायरी थी और यहाँ पे देख सकते हैं जो कल की कॉल थी 17,900 पी, उसमें काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट देखने को मिला। यहाँ पे और भी हमारे यूजर्स के इस कॉल के स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, 23,000 का प्रॉफिट। और कॉल की डिटेल यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये था 22 सितंबर और यहाँ पे दस बज के छः मिनट पर जब एक बहुत बड़ी गिरावट शुरू होना स्टार्ट हुई उन लेवल्स पे यहाँ पे हमने अपना पर्सनल ट्रेड शेयर किया था 17,900 का पी, और ये जो टारगेट आपको बताएं ये सभी टारगेट यहाँ पर अचीव हुए। यहाँ पर देख सकते हैं इसके बाद बहुत बड़ी गिरावट आई थी, हमने इस जगह पर यहाँ पर ट्रेड लिया था और इसके बाद दिन में बहुत बड़ी गिरावट आई थी। तो इस प्रीमियम ग्रुप में आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, जहाँ पर डेली हमारे पर्सनल ट्रेड शेयर किए जाते हैं, 2 या 3 कॉल डेली दिए जाते हैं। बैंक निफ्टी और निफ्टी के दोस्तों 999 में लाइफ टाइम की ज्वाइनिंग है, लेकिन अभी स्पेशल डिस्काउंट है 60% का, सिर्फ 399 में लाइफ टाइम के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। 90% एक्यूरेसी हमारे प्रीमियम ग्रुप का काफ़ी अच्छा लास्ट रिकवर होता है, काफ़ी अच्छा डेली प्रॉफिट होता है। ये व्हाट्सएप नंबर और ये Telegram लिंक दोनों आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स मिल जाएंगे, आप हमें यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको डिटेल दी जाएगी। पेमेंट डन होने के बाद आपको प्रीमियम चैनल का लिंक मिल जाएगा।
तो दोस्तों एक बार ऑप्शन चेन रीड कर लेते हैं, उसके बाद चार्ट के ऊपर चल के देखेंगे जो ऑलरेडी होल्ड करके पोजीशन बैठे उन्हें क्या करना है और नई आज की पोजीशन इंट्राडे की कैसी बनानी है। पहले यहाँ पे जो है ऑप्शन चेन देखते हैं डेटा कैसा आ रहा है। नई एक्सपायरी है यहाँ पे दोस्तों ये 29 सितंबर की, तो यहाँ पे मंथली एक्सपायरी में दोस्तों fifty four thousand, thirty one thousand, seventy three thousand, eighty thousand, sixty nine thousand, thirty three thousand कैसे पॉइंट है अपसाइड निफ्टी के, और इनको कंपेयर करें यहाँ पे जो ये जोन है दोस्तों यहाँ से इस जोन के साथ, तो यहाँ पर देख सकते हैं thirty two thousand, seventy thousand, eighty six thousand, nineteen thousand, ten thousand, six thousand, seven thousand, eleven thousand. तो नई एक्सपायरी का डेटा जो है बेरिश देखने को मिल रहा है। यहाँ पे डाउन साइड की काफ़ी कम राइटिंग है, अप साइड का काफ़ी ज़्यादा है। तो अप साइड से मार्केट में एक प्रेशर बन रहा है यहाँ पर, और यहाँ पर निफ्टी फिफ्टी से बेरिश डेटा आ रहा है। इस एक्सपायरी में मार्केट में गिरावट ही दिखने वाली है आपको। और यहाँ पर बैंक निफ्टी का डेटा अगर देखें तो fourteen thousand, nineteen, ten, fifty, sixteen, twenty one, twelve, seventy thousand का डेटा है। तो इससे कंपेयर करें, यहाँ पर देख रहे हैं सिंगल फिगर में आपको बहुत सारे यहाँ पे डेटा दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ से पता चल रहा है डाउन साइड का जोन काफ़ी ज़्यादा वीक है, तो आपको इस वीक में जो ये एक्सपायरी है 29 की, इसमें गिरावट दिखने वाली है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे जो पोजीशन कैसे, सबसे पहले देखते हैं आपने जो ऑलरेडी पोजीशन बना के बैठे हैं उन्हें क्या करना है, सी की पोजीशन जो बनाकर बैठे हैं उन्हें क्या करना है, पहले इस पर चर्चा करेंगे। दोस्तों सबसे पहले देखते हैं अगर मार्केट 17,726 आप नोट कर लें, इसके ऊपर ओपन होता है, एक पॉइंट भी ऊपर ओपन होता है तो सी वाले पोजीशन को होल्ड करके रखेंगे, यानी कि फिर प्रॉफिट होने पे आप निकल सकते हैं। दोस्तों अगर मार्केट जो है यहाँ पे 17,528 नोट कर लें, क्योंकि फिर लोअर लो बनेगा, अगर इसके नीचे ओपन हो जाता है तो सी वाले एकदम से यहाँ पर एग्जिट कर लें, या अगर नीचे भी ओपन होता है यहाँ तक रिट्रेस करता है तो एकदम से ओपन कर लें, यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेके नीचे जा सकता है। ये सी वाले अगर इसके नीचे ओपन हुआ तो एग्जिट कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, नहीं तो नीचे और भी लॉस हो सकता है। तो दोस्तों अगर आप एक्सपायरी के एंड तक होल्ड कर रहे हैं फिर होल्ड कर सकते हैं, लेकिन गिरावट का जोन है क्योंकि आपने देखा काफ़ी ज़्यादा जो है मार्केट में गिरावट है और भी मार्केट नीचे जा सकता है, तो एग्जिट कर लें इसके नीचे तो बढ़िया रहेगा साथ में ही, नहीं तो और भी बड़ी गिरावट आ सकती है। ये हमने सी का देखा। अगर फ्लैट ओपनिंग होती है तो उसमें आपको अगर यहाँ तक प्रॉफिट आ रहा आप निकल सकते हैं, अगर नीचे जा रहा मार्केट तो इसके नीचे फिर से गिरावट आ सकती है, इसके ऊपर जाके जो है मार्केट में तेज़ी आ सकती है। लेकिन दोस्तों अगर मार्केट जो है यहाँ पे अभी नेगेटिव में ओपन होता है तो यहाँ पे मार्केट का नेगेटिव सेंटीमेंट कंटिन्यू रहेगा, तो आपको यहाँ पे भी निकल जाना चाहिए। अगर इसके ऊपर ओपन होता है तो ही आप होल्ड करके रख सकते हैं, अदरवाइज़ कहीं पर भी नीचे ओपन होता है तो नेगेटिव सेंटीमेंट रहेगा, आप निकल सकते हैं सी वाले। बात करेंगे पी वालों की दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों अगर इसके ऊपर गैप अप होता है 17,726 के ऊपर पी वाले एग्जिट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर दोस्तों और यहाँ के ऊपर आप एग्जिट कर सकते हैं।
सिर्फ इस पॉइंट के ऊपर। अगर फ्लैट ओपनिंग होती है या गैप डाउन ओपनिंग होती है तो पी वाले होल्ड कर सकते हैं, काफ़ी बड़े प्रॉफिट के साथ बाद में यहाँ पर निकल सकते हैं। पी वालों का ये सिनेरियो रहेगा। सी वाले थोड़े यहाँ पे डेंजर जोन में हैं, तो अपना यहाँ पे ऐसे ध्यान रख सकते हैं जो आपको बता दिया गया है। तो बैंक निफ्टी की बात करें कि बैंक निफ्टी में पोजीशन बना के बैठे हैं तो ये जो ट्रेंड है ये इसके ऊपर टूट सकता है। तो 40,948 के ऊपर अगर मार्केट ओपन होता है तो यहाँ पर आप जो सी वाले प्रॉफिट में निकल सकते हैं, कहीं पर भी निकलना ज़रूरी है क्योंकि मार्केट बेरिश है, यहाँ से कहीं से भी मूव कर सकता है। सी वालों को निकलना ज़रूरी है। अगर दोस्तों मार्केट फ्लैट ओपन होता है या फिर 30,344 के नीचे ओपन होता है तो एकदम से सी वालों को निकलना ज़रूरी रहेगा क्योंकि और भी बहुत बड़ी गिरावट आ सकती है। ये सी वालों का सिनेरियो है। पी वालों के लिए अगर फ्लैट ओपनिंग होती है या फिर 40,340 के नीचे ओपनिंग होती है तो जो पी वाले होंगे वो होल्ड करके रख सकते हैं, काफ़ी अच्छे बड़े प्रॉफिट के साथ निकल सकते हैं। पी वाले अगर 40,948 के ऊपर मार्केट ओपन हो जाता है तो मार्केट में से निकल सकते हैं, अपनी चॉइस है, लेकिन वेट कर सकते हैं। यहाँ इन बड़े पॉइंट से रिजेक्शन आके फिर से गिरावट आ सकती है। पी वाले वेट भी कर सकते हैं, एक्सपायरी थोड़ी नेगेटिव है तो दोबारा से मार्केट नीचे भी आ सकता है। पी वालों के लिए बेनिफिशियल एक्सपायरी है यहाँ पर। तो ये सिचुएशन रहेगी, कैसे कामकाज जो ऑलरेडी है उन्हें कैसे करना है। इंट्राडे का भी यहाँ पर हम डेटा देखते हैं। दोस्तों जो इंट्राडे का कामकाज है उसमें दोस्तों अगर सबसे पहले बात करेंगे फ्लैट ओपनिंग अगर होती है, कोई भी ट्रेड यहाँ पर नहीं लेना आपने फ्लैट ओपनिंग में। ट्रेड कहाँ पर लेना है, अगर मार्केट 17,726 को जैसे ही ब्रेक करती है यहाँ पर, आप यहाँ पर उसी टाइम जो है 17,700 का नई एक्सपायरी का सी बाय कर लेंगे। तो यहाँ पे आप इसके ब्रेक होने पे आप जो है यहाँ पे seventeen thousand seven hundred sorry six hundred ninety का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। इसके साथ वन इज़ टू टू का रिस्क रिवार्ड ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर डाउन साइड अगर मार्केट ऐसे ही फ्लैट ओपनिंग होता है उसमें 17,520 को जैसे ही ब्रेक करता है तो यहाँ पर 17,600 का आप पी बाय कर सकते हैं। और अपसाइड जो है यहाँ पर जो लास्ट यहाँ पे स्टॉप लॉस रहेगा 17,570 का आप स्टॉप लॉस रख सकते हैं। इसी के हिसाब से आप risk reward ratio one is to two का नीचे भी ले सकते हैं। ये फ्लैट ओपनिंग की बात की और कौन सा प्रीमियम बाय करना उसकी बात की हमने। दोस्तों यहाँ पर अगर गैप अप ओपनिंग होती है यानी कि 17,726 के ऊपर ओपनिंग होती है तो एकदम से सी का पोजीशन बना सकते हैं, यानी इसके आसपास होती है, 30 पॉइंट अप भी हो जाता है यहाँ से इस पॉइंट से तो भी एंट्री बना सकते हैं। ज़्यादा गैप अप हो तो अवॉइड करेंगे, इसके आसपास ओपनिंग हो तो एकदम से सी का पोजीशन बनाएंगे, थोड़ा वेट करेंगे। मार्केट अगर नीचे आ जाता है यानी आप दो तीन मिनट का तीन मिनट का कैंडल का वेट करेंगे, अगर पॉजिटिव कैंडल बनता है तो एंट्री ले लेंगे। अगर कैंडल वो नीचे आता है इस जोन में यानी इस जोन के नीचे आता है फिर अवॉइड कर देंगे। अगर अप साइड वो तीन मिनट का कैंडल सस्टेन रहता है तो ही आप यहाँ पे 17,700 का सी बाय कर सकते हैं। वही जो आपको स्टॉप लॉस बताया वही रहेगा यहाँ पे और टारगेट वन इस टू के ले सकते हैं।
अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होता है, यानी कि इसके बीच में गैप डाउन होता है, तो फिर वही कंडीशन रहेगी, इसका ब्रेक जैसा ही होगा। लेकिन अगर इसके नीचे गैप डाउन होता है, यानी कि 17,528 या 30 पॉइंट इसके नीचे भी चला जाता है, तो भी वही गैप डाउन की सिचुएशन रहेगी। बड़ा गैप अप डाउन पे आप एंट्री नहीं लेंगे। इसके आसपास यहाँ पे हुआ तो एंट्री लेंगे। उसकी एंट्री की जो यहाँ पे कंडीशन होगी, एंट्री का तीन मिनट का कैंडल वेट करेंगे, वो इस जोन में नहीं आना चाहिए, सब जोन में। इसके नीचे अगर रहता है तो, तो वही एंट्री रहेगी आपकी। 17,600 का पी बाय कर सकते हैं उसी स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर, तो ऐसा ट्रेड आप बना सकते हैं। दोस्तों निफ्टी बैंक में कैसे कामकाज करना है, अगर फ्लैट ओपनिंग होती है, यही दोनों लेवल 40,948 और 40,344। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होने के बाद 40,344 को जैसे ही ब्रेक करे तो यहाँ पे 40,400 का पी बना लेंगे और उसमें काफ़ी अच्छे प्रॉफिट देखने को मिल सकते हैं। जो यहाँ पे अपसाइड जो है 40,000 और 410 का अपसाइड का स्टॉप लॉस यहाँ पर रख सकते हैं अगर ऐसा पोजीशन बनता है तो। यहाँ पे अगर फ्लैट ओपनिंग होने के बाद 40,948 ब्रेक होता है, 40,900 का आप सी लेंगे। यहाँ पे 40,800, 40,880 का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। इस पोजीशन में काफ़ी अच्छे वन इस टू के रिस्क रिवार्ड ले सकते हैं आप। दोस्तों ये जो है फ्लैट ओपनिंग की कंडीशन थी। अगर दोस्तों गैप अप होता ओपन होता है, यानी कि nineteen forty thousand nine hundred forty eight के ऊपर ओपन होता है, थोड़ा बहुत ऊपर ओपन और भी हो जाए तो चलेगा। यहाँ पे तीन मिनट का कैंडल अगर पॉजिटिव बनता है, यानी अपसाइड ही रहता है इस पॉइंट के, तो यहाँ पर आप वही सी बाय कर सकते हैं 40,900 का उसी स्टॉप लॉस के साथ। ये गैप डाउन की कंडीशन थी। दोस्तों अगर गैप डाउन ओपन होता है, काफ़ी बड़ा गैप डाउन हो जाए, यानी कि इस पॉइंट के नीचे 40-50 गैप और भी नीचे हो 40-50 पॉइंट तो एंट्री ले सकते हैं। अगर ज़्यादा नीचे हो जाए तो आप अवॉइड करेंगे। तो यहाँ इसके आसपास हो तो यहाँ पे वही जो है 40,400 का आप पी बाय कर सकते हैं उसी स्टॉप लॉस के साथ। यहाँ पर ये एंट्री बना सकते हैं, आपको काफ़ी अच्छे प्रॉफिट देखने को ऐसी गैप डाउन कंडीशन में भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतनी था। बाकी देख सकते हैं हमारे यूज़र को काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट होता है। हमारे प्रीमियम ग्रुप में डेली निफ्टी और बैंक निफ्टी का कॉल दिया जाता है, काफ़ी बड़े बड़े प्रॉफिट देखने को मिलते रहते हैं। तो यहाँ पे आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस प्रीमियम ग्रुप में। यहाँ पे ज्वाइनिंग की डिटेल देख पा रहे हैं, 999 में लाइफ टाइम की ज्वाइनिंग है, लेकिन अभी स्पेशल डिस्काउंट चल रहा है 60% का, सिर्फ 399 में लाइफ टाइम के लिए आप ज्वाइन कर सकते हैं। निफ्टी और बैंक निफ्टी के पर्सनल ट्रेड डेली शेयर किए जाते हैं, 2 या 3 कॉल डेली दिए जाते हैं। 90% एक्यूरेसी हमारे प्रीमियम ग्रुप का। ये व्हाट्सएप नंबर और ये Telegram लिंक दोनों आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स मिल जाएंगे। आप हमें यहाँ पर मैसेज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको डिटेल दी जाएगी। पेमेंट डन होने के बाद आपको प्रीमियम चैनल का लिंक मिल जाएगा। बाकी दोस्तों वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें। मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में, अपना ध्यान रखिएगा। Good bye.